तीन राज्यों में जिसमें बीजेपी जीती है उससे साफ पता चलता है कि ईवीएम और बीजेपी में बहुत गहरे रिश्ते हैं। वो एक मशीन है, आज बीजेपी इस्तेमाल कर रही है, कल कांग्रेस इस्तेमाल कर रही थी। electioncommission का जो चीफ है वो मोदी के एक कुर्गा के रूप में, उनका दलाल के रूप में वो काम कर रहा है। 2013 की जो चुनाव हुई थी उसमें कांग्रेस जीती थी कि ईवीएम का इस्तेमाल करके। बाद में सुब्रमण्यम स्वामी सुप्रीम कोर्ट गए और वहां पे सुप्रीम कोर्ट में कहा गया कि ईवीएम से फेयर चुनाव की उम्मीद नहीं की जा सकती है। मोदी जी कुछ नहीं है, मोदी जी एक चोर है जो चोरी करके सत्ता में काबिज है।
कांग्रेस पार्टी ईवीएम को लेकर के आई थी और जब पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव हुए तो कांग्रेस पार्टी को प्रचंड हार का सामना करना पड़ा और कांग्रेस पार्टी अब खुल के कह रही है कि देखिए ईवीएम के जरिए नरेंद्र मोदी बेईमानी करवाते हैं। ईवीएम को चोर मशीन और बेईमान मशीन बताने का काम लगातार कांग्रेस पार्टी और उसके नेता कर रहे हैं। मेरे साथ दिल्ली हाईकोर्ट के वकील प्रवीण जी हैं, कैसे देखते हैं आप? क्या आपको भी लगता है ईवीएम एक बेईमान और चोर मशीन है?
देखिए, जब आपने बात कांग्रेस की की है तो मुझे तो आज कांग्रेस और बीजेपी और ईवीएम के बारे में एक बात याद आती है कि चोर चोर मौसेरे भाई। मुझे लगता है ईवीएम जितना जिम्मेदार है उतना ही जिम्मेदार कांग्रेस और बीजेपी है, क्योंकि जिस प्रकार बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था, जब संविधान बना करके उन्होंने दे दिया और उसके बाद उन्होंने कहा कि संविधान तो अच्छी है, लेकिन अगर ये गलत लोगों के हाथ में चली जाए तो इसको भी गलत तरीके से पेश किया जा सकता है। वही रूल यहाँ पे भी अप्लाई होता है। ईवीएम एक मशीन है और मशीन मैनमेड होता है और मैन हैंडल्ड भी होता है, तो उसको चाहे तो कोई भी व्यक्ति अपने घटे और अपने फायदे के लिए उसका इस्तेमाल कर सकता है, उसमें चेंज कर सकता है। और यह चुनाव जो 2023 के तीन राज्यों में जिसमें बीजेपी जीती है, उससे साफ पता चलता है कि ईवीएम और बीजेपी में कहीं ना कहीं बहुत गहरे रिश्ते हैं।
लेकिन कांग्रेस पार्टी लेकर के आई थी, अब वही कांग्रेस विरोध कर रही है।
तो वही मैंने तो तब कहा ना कि चोर चोर मौसेरे भाई, जब अब आज ये बीजेपी के पाले में चली गई है तो आज कांग्रेस को दर्द हो रहा है।
अरे विचारधारा की लड़ाई है साहब, अगर ईवीएम एक बेईमान मशीन होती तो शायद 2014 में कांग्रेस पार्टी चुनाव जीतती।
ईवीएम एक मशीन है, गाड़ी आप, आप चलाओगे तब भी चलेगी और उसी गाड़ी को मैं चलाऊंगा, मैं भी चल, मुझसे भी चलेगी। वो एक मशीन है। आज बीजेपी इस्तेमाल कर रही है, कल कांग्रेस इस्तेमाल कर रही थी। 2009 में और 2013 की जो चुनाव हुई थी उसमें कांग्रेस जीती थी, उसका इस्तेमाल करके, ईवीएम का इस्तेमाल करके। बाद में सुब्रमण्यम स्वामी सुप्रीम कोर्ट गए और वहां पे सुप्रीम कोर्ट में कहा गया कि ईवीएम से फेयर चुनाव की उम्मीद नहीं की जा सकती है।
मेरा सवाल ये है और देश के लोगों से मेरा ये कहना है कि जब इस देश में फ्री और फेयर चुनाव की बात होती है तो बीजेपी को आज के तारीख में, आज मैं बीजेपी को कहूँगा कि आज बीजेपी को ऐसा क्या उससे लगाव है कि वो नहीं चाहती है कि इस देश में ईवीएम को हटा दिया जाए या खत्म किया जाए। उसके पीछे लॉजिक क्या है? लॉजिक वो लोग ये देते हैं कि इससे बहुत समय लग जाएगा। अरे मोदी साहब, इस देश में बेरोजगारी इतनी है, चलो ईवीएम के चुनाव, बैलेट पेपर के चुनाव के कारण और उससे अगर चुनाव हो जाए तो कुछ लोगों को कुछ दिन के लिए रोजगार मिल जाएगा। आपको कहाँ समस्या आ रही है? समस्या वहाँ आ रही है जहाँ बीजेपी को लाभ मिल रहा है। इसीलिए बीजेपी के पूरे कुनबे हमेशा आज ईवीएम के साथ खड़े हैं।
बीजेपी कह रही है कि हजारों लाखों पेड़ काटने पड़ेंगे, पेड़ों की संख्या देश में कम हो जाएगी, कागज कहाँ से आएगा? कागज जो है वो तो लकड़ी से बनता है ना।
बहुत अच्छी कह रही है। अगर बीजेपी इतना चिंतित होती इस देश के बारे में तो ये 14 लाख करोड़ रुपया जो पिछले 10 साल में, 25 लाख करोड़ रुपया, सॉरी, पिछले 10 सालों में इसने 25 लाख करोड़ रुपया जो कुछ चंद मित्रों को दे दिया, वो चिंता भी इसको सतानी चाहिए थी। और उन्हीं रुपया से मैं कहता हूँ कि इस देश में पेड़ लगाए जा सकते थे अरबों और खरबों की संख्या में, और उसका इस्तेमाल रोजगार के लिए भी होता। वो पेड़ काटे जाते, मजदूरों को रोजगार मिलती, उससे कागज बनाए जाते, मजदूरों को रोजगार मिलती और पेड़ों की संख्या भी कम नहीं होती। तो चिंता कहाँ है ये देखने वाली बात है कि अपने फायदे के लिए लोग चीजों को इंटरप्रेट करते हैं।
चुनाव कैसे भी करवा लीजिए, बैलेट से या ईवीएम से, लेकिन नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता इतनी ज्यादा है कि नरेंद्र मोदी की ही जीत होगी, बीजेपी साफ तौर पर कह रही है।
देखिए, इसके बारे में मैं साफ कह दूँ कि ये नरेंद्र मोदी जी की गलतफहमी है, या गलतफहमी उनको नहीं है, इस देश के लोगों को और आपके जैसे पत्रकारों को गलतफहमी है, जिसको लगता है कि नरेंद्र मोदी जी का इतना बड़ा चेहरा हो गया। अगर बात यह है तो मैं मोदी जी को चैलेंज करना चाहता हूँ कि एक जगह, एक स्टेट में आप चुनाव बैलेट पेपर से कर, करवा के देख लीजिए, आपको आपकी औकात पता चल जाएगा।
मतलब मोदी जी को औकात दिखा रहे हैं आप।
मोदी
अरे देश के प्रधानमंत्री हैं, विश्व नेता हैं मोदी जी।
मोदी जी एक इस सदी के और कह सकते हैं कि भारत के लोकतांत्रिक इतिहास के सबसे झूठे प्रधानमंत्री साबित हुए हैं। और एक झूठा आदमी के लिए आप इतनी बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हो। मोदी जी कुछ नहीं है, मोदी जी एक चोर है जो चोरी करके सत्ता में काबिज है।
फिर आप विवादित बयान दे रहे हैं, आपकी बयानों से national dastak सहमत नहीं है, लेकिन ऐसे मत बोलिए, देश के प्रधानमंत्री हैं।
देश के प्रधानमंत्री की गरिमा उन्होंने कब रखा? देश के प्रधानमंत्री की गरिमा अगर वो रख रहे होते तो वहाँ जाकर के बोलते उत्तर पर, सॉरी बंगाल में दीदी ओ दे दी, ये लैंग्वेज होता है एक प्रधानमंत्री का। इस गरिमा को वो मानते हैं और फिर हम लोग माने कि वो ये मोदी बोल रहा है, प्रधानमंत्री नहीं बोल रहा है। अगर प्रधानमंत्री होता तो उनकी एक गरिमा होती है, उनके लैंग्वेज होता है, कोड ऑफ कंडक्ट होता है। इन्होंने वो सारे पार कर दिए हैं। और आज तो देखने में आता है जब बेटियां नग्न की जाती है उस समय मोदी जी के मुंह नहीं खोले जाते हैं, जब ईवीएम की बात होती है मोदी जी के मुंह नहीं खोले जा रहे हैं, लेकिन वो अपने सिर्फ फायदा और सत्ता में बैठे और बने रहने के लिए वो इस तरह का काम करते हैं।
जो electioncommission है वो सुप्रीम कोर्ट जाता है, जब कोई पीआईएल डालता है सुप्रीम कोर्ट में तो electioncommission भी जाता है सुप्रीम कोर्ट और कहता है कि देखिए ईवीएम जो है बहुत ईमानदार है, सब कुछ यहाँ पारदर्शिता से काम होता है, सब कुछ जो ईवीएम जो है पारदर्शी मशीन है।
देखिए, अगर बात यहाँ आप electioncommission की कह रहे हैं तो वो एक स्वायत्त संस्थान है, लेकिन सवाल ये है कि जो बाबा साहब अंबेडकर ने एक बात कही थी कि अगर ये संविधान, ये कॉन्स्टिट्यूशन गलत लोगों के हाथ में चला जाए तो ये सबसे बुरा कॉन्स्टिट्यूशन साबित होगा, और मोदी जी के राज में यही हो रहा है। अब वो जो electioncommission का जो चीफ है वो मोदी के एक कुर्गा के रूप में, उनका दलाल के रूप में वो काम कर रहा है, और वो जब भी जो भी बात मोदी जी के फायदे की होती है तब वो उस पर एक्शन लेता है, और मोदी जी का घटा की जब बात आती है तो उस पर एक्शन नहीं लेता है। आपने सुना होगा दिग्विजय सिंह ने कहा कि एक पूर्व विधायक का पूरे इलेक्शन में मात्र 50 से 52 वोट आता है, ये क्या संभव है? ये कभी पॉसिबल है? बीएसपी के एक विधायक ने, ये प्रत्याशी ने ये कहा कि उनके जिस वोट बूथ पर उनका और उनका परिवार, उनके अपने घर के वोट जो थे वो छह थे, और उसमें से और बहुत सारे ऐसे लोग थे जो उस बूथ पे उनको वोट देने वाले लोग थे जिन्होंने वोट दिया, उस पे एक भी वोट नहीं आता है। इस पे electioncommission ने क्या एक्शन लिया है? तो तब मैं कहता हूं कि electioncommission आज के तारीख में मोदी जी का एक आ, क्या कहते हैं मुर्गा है, जिसका कि इस्तेमाल मोदी जी जहां मन है वहां लड़ाने के लिए करते रहते हैं।
लेकिन ईवीएम को कभी हैक नहीं किया जा सकता।
ईवीएम पूरी टेक्नोलॉजी, आप क्या जर्मनी से आगे निकल गए, अमेरिका से आगे निकल गए, इटली से आगे निकल गए या नीदरलैंड से आगे निकल गए? इन लोगों ने, इन सारे कंट्रियों ने ईवीएम को इस्तेमाल करके और फिर छोड़ दिया, क्योंकि ये सारी कंट्री इस बात को मान चुकी है कि ईडीएम, ईवीएम से कभी फेयर चुनाव नहीं हो सकता है।
हो सकता है उनके, हाँ।
और ये इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि ईवीएम को आसानी से हैक किया जा सकता है। और ये जो पेगासस की बात आप करते हैं, मोबाइल आपके हाथ में है लेकिन आपकी खबर सारी पेगासस के द्वारा दूसरा आदमी देख सकता है। तो जब मोबाइल हैक किया जा सकता है, ईवीएम भी चिप से चलता है, वो क्यों नहीं हैक, हैक किया जा सकता है? बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कहा कि मैं तो ईवीएम हैक करके दिखाता हूं, लेकिन आज तक electioncommission उनको कॉल करके नहीं पूछा और जानने की कोशिश नहीं की कि आप बता दें कि टेक्निकली इसमें कैसे इसको हैक किया जा सकता है। इसका मतलब है कि मोदी जी के लिए ये electioncommission भी काम कर रही है।
लेकिन सवाल है कि देखिए, कुछ समय पहले दिल्ली में भी चुनाव हुए थे, नगर निगम के विधानसभा चुनाव हुए थे, आम आदमी पार्टी की जीत हुई, पांच राज्यों में चुनाव हुए, तीन दो से बीजेपी जीती है, तीन राज्यों में बीजेपी आई है, दो राज्यों में दूसरी पार्टी आ गई, एक राज्य में कांग्रेस है। लेकिन सवाल है कि अगर ईवीएम को वास्तव में हैक किया जाता तो नरेंद्र मोदी की जीत, बीजेपी की जीत सभी राज्यों में हो जाती।
देखिए, भारत में एक बड़ा मशहूर, मशहूर कहावत है, मुर्गा दे के बकरा लेना। तो ये वो बात हो रही है कि जनता की थोड़ी विश्वास भी बनी रहे और आपके जैसे पत्रकार इस सवाल को भी उठाते रहें कि अगर जीतना था तो सारे राज्यों में क्यों नहीं जीत गए। तो ये वो वाली बात है कि ये मुर्गा दे करके बकरा ले रहे हैं। बड़ी-बड़ी राज्यों को इन्होंने ले लिया और छोटी राज्यों को कांग्रेस को गिफ्ट के रूप में दे दिया, या उसमें ये आप कह लीजिए कि वहां हकीकत में ऐसा होना था तो उनको पता था कि यहां करने की जरूरत नहीं है, जहां मेरे फायदे की चीज है उनको सेंटर में आना है। तो बड़े-बड़े दो सौ, अ, दो सौ और उससे ज्यादा वाली सीटों पे उन्होंने सारा अपना कब्जा कर लिया और छोटे राज्यों को उन्होंने कांग्रेस को दे दिया, ताकि ये एक डिस्कोर्स पैदा किया जा सके कि अगर बीजेपी EVM hack करती है तो वहां क्यों नहीं किया। ये सिर्फ इस डिस्कोर्स को पैदा करने के लिए ये बात की गई है।
2024 में अगर ईवीएम से मतदान हुआ तो क्या होगा, उसके बाद भी क्या होगा?
सौ, सौ प्रतिशत बीजेपी जीतेगी, मोदी जी आएंगे और संविधान को आपको जानकारी होगी, मुझे लगता है आप, अ, बहुत ही, अ, एक सीनियर, अ, जर्नलिस्ट हैं, तो आपको जानकारी होगी कि अब बहुत सारे लोगों ने ये कह दिया है कि संविधान को लगभग हजारों टुकड़ों में उनको काटा गया है और उनको ब्लीड करने के लिए छोड़ दिया गया है। तो वही अब उनका कत्ल किया जाएगा और उसके बाद पता नहीं क्या होगा, लेकिन जो भी होगा इस देश के नब्बे प्रतिशत आबादी के लिए कम से कम मेरा मानना है कि डिजास्टर होने वाला है।
चुनाव होगा या नहीं होगा 24 के बाद?
उसके ये तो कहना बड़ा मुश्किल है, संभव है कुछ भी हो सकता है। चुनाव हो भी तो हो सकता है चंद लोगों को चुनाव में वोट देने की के अधिकार को खत्म कर दिया जाए, हो सकता है, संभव है।
राज्यसभा की तरह। हम्म, चलिए, ADV PRAVEEN है और साफ तौर पर ईवीएम पर कई आरोप लगा रहे हैं। आरोप नरेंद्र मोदी की सरकार पर भी है और ईवीएम को लेकर के कह रहे हैं कि दुनिया कोई ऐसी मशीन नहीं जिसे हैक नहीं किया जा सकता, जिसमें सेटिंग नहीं की जा सकती। लेकिन इस पूरे मामले पर बीजेपी और electioncommission अभी चुप है। पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है और अभी देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस पर अपना क्या फैसला देता है। 2024 का चुनाव ईवीएम से होगा या फिर नहीं होगा, गेंद अब सुप्रीम कोर्ट के पाले में है।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।